नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SRF Share के बारे में। दोस्तों, इस शेयर ने पिछले एक साल में अपने इन्वेस्टर्स को मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए हैं। इसका यह अर्थ है कि इस कंपनी ने 100 परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न्स एक साल के अंदर दिया है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे SRF Share का एक बिजनेस ओवरव्यू। उसके बाद हम देखेंगे कि इस शेयर में कौन सी ऐसी latest news है जो इस कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन सकती है, और अंत में हम डिस्कस करेंगे इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस, जिससे हमें पता चलेगा कि ये शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं SRF Share के बिजनेस ओवरव्यू के बारे में, तो इनके यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट बिजनेसेस हैं। पहला जो बिजनेस है वो है टेक्सटाइल से रिलेटेड, दूसरा बिजनेस है पैकेजिंग से रिलेटेड, और दोस्तों इनका जो तीसरा बिजनेस है वो है केमिकल बिजनेस। केमिकल बिजनेस में इनके दो इंपॉर्टेंट बिजनेसेस है। पहला जो बिजनेस है वो है स्पेशलिटी केमिकल्स का और दूसरा है फ्लोरोकेमिकल्स का। दोस्तों, फ्लोरोकेमिकल्स वो केमिकल होते हैं जो एसी और रेफ्रिजरेटर्स में यूज़ होते हैं। और दोस्तों, आज का जो न्यूज़ है वो इसी बिजनेस से रिलेटेड है और फ्लोरोकेमिकल बिजनेस SRF कंपनी के रेवेन्यू में एक बहुत बड़ा हिस्सा कंट्रीब्यूट करता है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं SRF Share में एक इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में, तो यहाँ पर जेफरीज जो एक फाइनेंशियल एजेंसी है उसने इस शेयर का टारगेट प्राइस कम किया है और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो अभी टारगेट प्राइस इन्होंने दिया है वो है टू थाउजेंड टेन रुपीज़ का। और साथ ही साथ इन्होंने इस कंपनी के स्टॉक के परफॉर्मेंस के बारे में ये कहा कि ये स्टॉक अभी अंडर परफॉर्म करेगा। तो ये एक बहुत ही नेगेटिव न्यूज़ है SRF Share के लिए। अभी इसके पीछे इनके इम्पोर्टेंट रीजंस भी है। तो दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इस शेयर में हमें गिरावट क्यों देखने को मिलेगी, तो जेफरीज ने ये बताया है कि इंडिया का जो रेफ्रिजरेंट गैस एक्सपोर्ट्स है वो कैलेंडर ईयर 2021 में बहुत तेज़ी से बढ़े थे। और दोस्तों, यूरोपियन यूनियन में भी ये जो एक्सपोर्ट्स थे वो बहुत बड़े थे इंडिया के तरफ से। पर दोस्तों, अगर हम बात करते हैं करंट ईयर के बारे में, तो ये जो एक्सपोर्ट्स है वो 83% डाउन आ चुके हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो एक्सपोर्ट्स में एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। और SRF का, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इस बिजनेस में भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रेवेन्यू शेयर है। तो दोस्तों, अगर इंडिया के एक्सपोर्ट्स कम होंगे तो इससे SRF को भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। और दोस्तों, उसके बाद इन्होंने कहा है कि इस कंपनी के जो वैल्यूएशन है वो भी बहुत ज़्यादा हाई है। ये वैल्यूएशन ये कंपनी सस्टेन नहीं कर सकती, इसलिए हमें इस शेयर में गिरावट देखने को मिलेगी। आइए दोस्तों, ये तो हो गया जेफरीज का व्यू। अब हम करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि इस शेयर में क्या यहाँ से तेज़ी आएगी या फिर गिरावट आएगी।
तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो SRF Share हमें लगातार एक अप ट्रेंड में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में 2429 रुपीस का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो यहाँ पर हमें इस शेयर में गिरावट देखने को मिल सकती है। उसके बाद जो दूसरा सपोर्ट है वो है 2259 रुपीस का लेवल। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन इस शेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि यहाँ पर इस शेयर ने इसी ट्रेंड लाइन पे मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। तो दोस्तों, अगर ये शेयर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दे देता है तो इस शेयर में हमें एक बहुत ही अच्छी धमाकेदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर हम अगर बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल की, तो 2800 रुपीज़ का लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है और अगर ये शेयर इसको ब्रेक करेगा तो हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इस शेयर में टारगेट की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है तो यहाँ पर हमें एक गिरावट देखने को मिलेगी। पर अगर ये शेयर सपोर्ट से रिवर्सल दिखाता है तो उसके बाद जो हमारा सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 2800 रुपीज़ का लेवल। अगर ये शेयर इस लेवल के भी ऊपर चला जाता है तो उसके बाद ये शेयर 3200 रुपीज़ तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। और अगर आपको इस शेयर में कोई भी स्टॉप लॉस लगाना है तो आप 2425 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों, ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।